नाराएं नाराएं आप सभी का श्वागत है आज हम आप के लिए दिखाएंगे सल वाली प्रेंसिस कट बिलाउज की सिलाई करके तो ये देखे सबसे पहले हमने मैं कपड़ी को नीचे रखा है और मैं कपड़ी को हमने सीधा रखा है नीचे से हमें आदा हैं जिदा बाते हुए सीधी सलाई लगानी है हम दोनों पाटों को आमने सामने रख कर ही सलाई करेंगे ताकी एक साइट के न बने subscribe ett दोनों पाट को में अस्तर को और मैं कपड़े को सीधा खोल के रखना है और अस्तर की साइट इस वाले जो क्राइब कुद्धा आता हुई , हम उपर से इसमें सिलाइब लगानी है , अब यहां सेख़ता है मन कपड और ऐस्थर के जरयंट कि यह हमें学 स EV口 कर मतर्स процесс Hugo टो तो फाव गड़ता है , ताकि इसमें जूंडा बने यदेखे इस तरीके से आधा हमें ब거나 बेंखेंगे और हमें गले की हांसे और चारों साइट से में कपड़े और अस्तर में सिलाई लगा कर चिपका लेना है ये देखे इस तरीके से हमें सिलाई लगा कर चिपका लेना है दोनों पार्टों को सिलाई लगाने के बाद आप हम जितना भी मैन कपड़े एक्ष्ट्रा है असतर से उसकी हम कटिंग करेंगे ये देखिए इस तरीके से इसी तरीके से हमने दोनों पाट को तैयार कर लिया है अब हमें इसमें टक्स डालनी है हम प्रिंसिस कट में सल बाला बिलाउज बना रहा है तो ये देखिए नीचे से हमने इसकी लंबाई को नापा है ये देखिए सबा पाच इंच नापा है नीचे से और ये देखिए करेंबंट चोडाई में 쓸साल बनाएंगे और लंबाई में अमें इसकी दो इंच लंबी सल डालेंगे कि नीचे से नापणे पर इसकी लंबाई जबद पांच इंच आ रहे और ऊपर से ये देख़ें हमें नापणे पर और यह आ रहे है साड़े 10 इंच अब इसी तरीके से हम इस साइड भी टक्स बनाएंगे ये देखिए नीचे से इसकी लंबाई को ना पेंगे तो सबाब 5 इंच पर हमने टक्स को बनाया है टक्स को हमने 3 पाइंट तब आया है और लंबाई में 2 इंच तो ये देखिए हमने दोनों पार्ट में टक्स बना लिये हैं अब हम इसमें आई पट्टी बनाएंगे आई पट्टी बनाने के लिए ये देखिया हमने इससे पहले हमने जवाब के लिए interpreti कर्बलाऊच के स्लाइब करके दिखाए उसमें हमने आई पट्टी लगाना आपको बाद में दिखाया था इसमें हम आपके लिए पहले ही दिखा रही ये देखे इस तरीके से हमने अस्तर और मैन कपड़े से आई पट्टी को बना कर तयार कर लिया है अब हम ये देखिए इस तरह के से आई पट्टे के ऊपर बिलाउज को रखेंगे और यहां से हमें आधिन सेवी कम दवात हुए सीधी सिलाई लगानी है पट्टी को हमने दोनों साथ से बाहर निकाल कर रखा है उपर से और नीचे से ये देखिए अब हमें पट्टी को और बिलाउस को ये देखे इस तरीके से खोल के रखना है और पट्टी की साइट हमें इस कपड़े को दबाते हो ये देखे सिलाई वाला जो जॉइंड है उपर से हमें इस पे से सिलाई लगानी है अब नीचे से हमें से फोल्ड करके यहां पर सिलाई लगाएंगे किनार से सिलाई लगानी है हमें और एक्स्रा कप्डी के हम कटिंग करेंगे यह देखे अब हमें पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करके रखना है यह देखे यह देखे हमें इस तरीके से buzोड करना है जो हमने पट्ती को जोंट किया है किया है हमें बिल्कुल पट्ती-परी फोल्ड करना है बिलाउस के उपर नहीं चढ़ाना है सबसे पहले हम नीजे से पक करेंगे और एक नीजे आई बनाएंगे अब ये देखी हमें मसिन से आई इस तरीके से बनानी है आप चाहें तो जोग से इस पर निसान बनाने आपको जितनी भी आई बनानी है पाँच या छे हमसिन से आई बनाते हैं तो सामने से बिलकुल भी इस पेस नहीं दिखता है और बहुत अच्छी फिनेसिंग दिखती है अब ये देखिए हमें गले के पास में उपर एक आई बनानी है अब यहां से हम एक सा पट्टी की कटिंग करेंगे तो ये देखिए हमने इसमें चयाई बनाई है और उपर से हमने हलका सा इस पेस छोड़कर रखा है पाइपिंग के लिए अब हम हुक पट्टी बनाएंगे हुक पट्टी बनानी के लिए हमने आगे की गली की कटिंग को लिए यहां से पटी को छोईंट करेंगे अब पत्ती को छोईंट करेंगे पत्ती को बना करते सरी इसमें भी प्ट्टी के उपर चैप लाएंगे और आज़ पट्टी हमने बναले है यह देखिए डोनए पार्ट में वेड़िकिके और हमने प्रध यृत में परन्छहें के लिए इसमें झाले हैं इस तरीके में पार्टों को पलट कर तयार कर लिया है अब ये देखिए हमें इन दोनों पाटों को इस तरीके से पहले सिलाई लगा कर आधा इंच दबाते हुए सिलाई लगा कर हमें जोइंट करना है ये देखिए इस तरीके से बिलकुल बराबर मिलाते हुए आधा इंच दबाते हुए हमें सीधी सिलाई लगा तो इसमें एक पाट की लंबाई बढ़ जाती है इस वाली की कमाती इसलिए हम आर्मुल्स के आंसे एक्षा रखते हैं और बात में हम इसकी कटिंग करेंगे अब यह देखें सबसे पहले यहां से हमें डेढ़ेंट चोड़ाई में मार्क करना है और लंबाई में हमें मैंट प पौन इंच पर मार्क करना है तो यह देखें दोनों पाट एक पाट की लंबाई जादा है तो हमें पहाँ पर मार्क नहीं करना है जिस पाट की यह देखें लंबाई कम है हमें बहाँ पर पौन इंच पर मार्क करना है और यह देखें पहले हमें यहां पर डेढ़ इंच तक कि यहां से डीछ दबाते हुए हमें यहां तक आना है यह देखेस्व देना केसे Chemmy सीधा सवाइन है अब यहां से हमें और के सब्सक्राइबर की कसे whitish मार्जिन छोड़ेंगे बांके एक्सक अपने के हम कटिंग करेंगे अब यह देखिए कितना अच्छा पप बन कर आ गया है अब हमें इसमें सिलाई लगानी उपर से यह देखिए जे जोड़ वाला कपड़ा इसको हमें इस सैट दबाते हुए उपर से हमें सिलाई लगानी है गिदे कि इस तरीके से हम इसमें दो शिलाई लगाएंगे अब हम इसमें एक स्लाई और लगाएंगे ये देखिए इस तरीके से जो साइट वाला पारड है हमें उस साइट दबातु की स्लाई लगानी है ये देखिए इस तरीके से हमने इसमें दों स्लाई लगा लिया अब हमें जो इस साइट टक्स बनाई है तो हमें इस साइट भी यहाँ पर टक्स बनाना है साइड में तो यहां से हमें इस देखिए इस तरीके से बलाउस को हमने फोल्ड करके रख लिया है नीचे से लंबाई हम सब पाच इंच ही ना पेंगे इसके सामने हमें टक्स बनानी है ये देखे सब पाच इंच पर हमें टक्स बनाना है याँपर अब इस वाले टक्स को हम जो इंची टैप में पाइंट होते हैं उसमें चार पाइंट दबाना है चोड़ाई में और लंबाई में ये देखिए जो जोइंड है ये प्रिंसिस कट से यहां से हमें डेर इंच छोड़कर और टक्स को बनाना है बस डेर इंच इस पे छोड़ना है हमें बीच में ये देखिए इस तरीके से हमें सल बनानी है अब हमें आर्मोल्स के हांसे जो हमने एक्ट्रा रखा था अब हमें उसकी कटिंग करनी है तो सोल्डर चोड़ाई हमने साड़े 5 इंच रखी थी तो तो हमने साड़े 5 इंच पर मार कर लिया है चोड़ाई में अब उपर से हम पार्ट की चोडाई हमने एक इंच पीछे के पाट से बढ़ा कर रखी है इसलिए चोडाई में आर्मोल्स की लंबाई बढ़ जाएगी तो हम आर्मोल्स की लंबाई पांच इंच रख रहे हैं और नीचे हमें इस साड आदा इंच डाउन करके साड़े 5 इंच पर मार्क करना ह अब यह कोनी के हां से हमें इंची टेप को रखेंगे और आर्मुल्ज गोलाई हमें एक इंच पर लगानी है अब यहां से सेप देते हुए हमें इस नीचे बाले मार्क से मिलाना है यह देखिए इस तरीके से हमें सलाई करनी के बाद आर्मुल्ज के हां से कटिंग करनी है मार्मोल्स के हां से कटिंग करेंगे आप मार्क लगाकर भी कर सकते हैं और ये देखिए हमें इस तरीके से भी कर सकते हैं इस वाले पार्ट को हम इसके उपर रखेंगे ये देखिए लेकिन ध्यान रहे जो आई पट्टि है उसे आपको छोड़ कर रखना है नई तो आपके एक सैट पार्ट में जोला जाएगा और ये देखिए जो प्रिंसिस कट के जोइंट को हमें बिलकुल बराबर मिला कर यहाँ पर पिन से सेट कर देना है ये देखिए और गले के हाँ से भी हमें ये देखे बिल्कुल आई पट्टी को छोड़कर दोनों पार्टों को बराबर मिला कर रखना है ये देखे इस तरीके से हमें नीचे से भी बराबर मिला लेना है दोनों पार्टों को गले के हांसे भी और चारो साथ से बराबर मिलाकर अब यहां से हमें एक्षा जितना कपड़ा है उसकी हमें कटिंग कर देना है अब यह देखिए प्रिंसिस कट बिलाउस में हम आगे के पार्ट में साड़ी तीन इंच मार्जन क्यों रखते हैं यहां से हम पौन इंच दवात यहां से जो हमने डेल इंच एक्षा था बो बिल्कुल पराबर आ गया अब इसकी आगे के पाट की चोड़ाई आ गया है सबा 11 इंच अब हम पीछे के पाट की सिलाई करेंगी तो यह देखिए पहले हमें यहां से जो आदा इंच हमने तिर्ची से ब मेरे सान लगाया था उ करेंगी देखिए चारों सैट से हमें बिल्कुल बराबर मिलांना रखना मत नीचे से आध इंच दावाती रहिए से लगाकर इसको पलट कर तैयार कर OM तो यह देखिए हमने नीचे से पलट कर और पाइपिंग लगा कर तोनों पार्ट को जोड़ कर तैयार कर लिया है अब हम आपके लिए स्लीफ बना कर दिखाएंगे क्योंकि स्लीफ में जोइंड लगाने में सबसे जादा कन्फूज होते हैं तो इसलिए हम आपके लिए कटिंगे इसको हमने बिल्कुल सीधा रखा है यह देखिए बराबर इसके लिए हमने दो पट्टी के कटिंग के एक पट्टी को हमने नीचे रख लिया और एक को हमने ऊपर रख लिया अब यह देखिए यहां पर हम इसको सिलाई लगा कर जोइंट करेंगे अब इस वाली पट्टी को भी हम यहां पर जोइंट करेंगे एक पट्टी को हमें नीचे रखका सिला है और यह देखिए एक पट्टी को उपर अब यह देखिए सिलाई लगाने के बाद अब यह देखिए दोनों पार्टों को हम बैसे ही मिलाकर रखेंगे जैसे हमने कटिंग करी देखिए इसके दोनों पार्ट के जोइंट आमने सामने आगा है इस तरीके से हमें सिलीप्स में जोइंट लगा लेना है अब हमें slip को बैसे ही folder करनी है ये देखिए folder करनी के बाद अभी यहां से जो हमने पट्टी चोंड की है इसका जो एक्ष्टर कप्ड़ा है उसके हमें cutting करना है अभी ये देखिए एक्ष्टर कप्ड़े की cutting करनी के बाद हम आगे के पाट के लिए slip में गैराई देंगे 2.5 बर देकें तरिकें से सलिपस में गैराई लगानी है अब हम मैन कपड़े में भी जोइन लगाएंगे ये देखें इसमें हमें जोइन दोनों साइट लगाने है, अस्तर में हमने एक साइट लगाया था आद यह सीधा रखा है कि इसमें हमने १ूरफ निए उपर रखा ऐस सट और एक को नीचे रख लिया है और यह देखें इस त्रीके से हमें जोइंट हो जेहा है सिलाई लगाने के बाद आप ये देखे इस तरीके से हमें उपर से सिलाई लगानी है ताकि जो जोंड है अच्छे से सैट हो जाए ये देखे इस तरीके से सिलाई लगानी है हमें अब इसी तरीके से हमें इस सैट भी उसमें पट्टियों को जोंड करना है ये देखे इस साइट भी हमने एक पट्टी को ऊपर रख लिया है और एक पट्टी को हम नीचे रखेंगे ये देखे इस तरीके से हमें सलाई लगा कर दोनों साइट हमने स्लिप्स में जोइंट लगा लिया है अब हम इस पर ऊपर अस्तर की कर्टिंग को रखेंगे ये देख कि इस तरीके से रखना है हमें slips को में कपड़े को हमें नीचे सीधा रखा है अब ये देखी हां से हमें आदा चिदा बाती हुए नीचे से सीधी सिलाई लगानी है हम दोनों slips को साथ में ही बना कर तैयर करेंगे ये देखे इस तरीके से अब ये देखिए जो गेराई बाला पार्ट स्लिप को हमने दोनों को आमने सामने रखा है हम दोनों स्लिप को साथ में पना कर तयार करेंगे ताकि ये कभी-कभी एक ही साइट की बन जाती हम आमने सामने रखकर बनाते हैं तो ये सही बनती है अब ये देखिए इस को हमें अस्तर की सैट दबाती उपर से हमें इस तरीके से सिलाई लगाना है और में कपड़े और अस्तर को ये देखिए हाथों से हमें दोनों सैट को खिषते हुए रखना है अब यह देखिए यहां से जोंट की हां से हमें बिलकुल नीचे से बराबर मिलाकर रखना है यह देखिए इस तरीके से ताकि स्लिप्स में जोलना बने इस तरीके से बराबर मिलाकर रखेंगे और उपर से हमें में कपड़े और अस्तर को सिलाई लगा कर चिपकाना है इसी तरीके से हम दोनों स्लिप्स में सिलाई लगाएंगे और यहां से हमें जितना भी एक्सा कपड़ा है उसकी हमें कटिंग करना है अस्तर से जितना भी एक्सर कपड़ा है उसकी हमें कटिंग करदेना है दोनों स्लिप में तो यह देखिए हमने दोनों स्लिप्स को बनाकर तयander कर लिया अब इसको जोंट करेंगे बिलाओस में स्लिप्स का बीज कर इसको हमें לंद कर लेघेर से तीका नियुकर में में पने रख करेंगे और इस तरीके से मिलाथे हुए आधंज दाबातु हमें सीधी सिलाई लगानी है इस तरीके से हम noted prima сそう as में जोइंट करेंगे लोगा। सहतो है की करें अरोफ को में पिल्कुल भी खीज़ना नहीं है। इसी तरीके से हम दोनों स्लिप्स को जोइंट करेंगे तो यह देखिए हमने दोनों स्लिप्स को जोइंट कर लिया अब हम पीछे बाले पार्ट में टक्स डालेंगे तो हमने पार्ट को यह देखिए इस तरीके से फोल्ड करके रख लिया है अब यहां पर हम जो हमने मार किया तो यहां पर हम कट लगाएंगे तो यह दोनों साइट आ जाएगा निसान अब यहां से हमने जो कट लगाया भासे में फोल्ड करके रख लेना है इस तरीके से चोड़ाई में हमें पॉन इंच दबाना है और लंबाई में हमें साड़े चार इंच लंबी सल बनानी है क्योंकि आधा इंच नीचे से फोल्ड हो गया है इसी तरीके से हमें दोनों साइट टक्स बनाना है तो यह देखिए हमने दोनों साइट टक्स बना लिए है अब हमें क्या करना है यह देखिए दोनों पार्ट को नीचे से हम बिल्कुल बराबर मिला कर रखेंगे और हमें बिलकुल किनार से इसमें पतली सिलाई लगानी है यह देखे इस तरीके से दोनों पाट को बराबर मिला कर यहां से हमें यह देखे इस तरीके से सिलाई लगानी है किनार से इसी तरीके से हम दोनों सेट से सिलाई लगाएंगे अब ये देखिए अब हम इसमें फेटिंग डालेंगे जो हमारा बिलाओ से हम इसके कमर को नापेंगे नाप बाला अब ये देखिए यहां से हमने वो पट्टी को के यहां से हमने दोनों पाटों को पिल्कुल बराबर मिलाकर कमर को नाप रहे हैं यह देखिए अब यहां पर हमें जो आई पट्टी है उसको हमें छोड़ना है उसको हमें नहीं नापना है यह देखिए अब जो हमारा पिलाव से सलाइवल उसकी भी आई पट्टी को हमें नहीं नापना है उसको भी हमें छोड़ना है ये देखी इस तरीके से अब इस बचे हुए कपड़े को हमें नापना है इसकी चोड़ाई आ रहा है ये डबल फोल्ड करने के बाद था इंच अब दोनु साइट हम सबा इंच फिटिंग करेंगे कमर के हां से अब ये देखी सलीप्स के हां से हमें स्लिप्सकी चोड़ाई आ रहे थी पाँंच न्याँ पर हम पाँंच पर मार्क करेंगे और एक हम अब यह देkolर हम चेस्ट की हां फिटिंग करनी है तो हमें यी देखिے इस तरे के से ना अपना है चेस्ट का आई पठ्टी को फिटिंग करी मैं हमें दो इंच बचा है क्योंकि दो पाइंट पहले हमने दबा दिया है अब कमर के हां से हमें सावा इंच दबाना है नीचे से हम इसमें दो सलाई लगा रहा है एक मैंड फिटिंग और एक हम एक्ट्रा रख रहे हैं इसी तरीके से हमें दोनुर साइट से बिलाउज में फिटिंग करना है तो यह देखिए सल्वारा प्रिंसिस कट बिलाउज बनकर तयार होगे अब हम इसमें उपर सेप्टी बद्धी लगाएंगे यह देखिए इस तरीके से हमने एक लंपी बद्धी बना कर तयार किये और यह देखिए पीच में से कटिंग करके हमने उसके दो टकड़े कर लिये हैं अब हमें यहाँ पर सोलर के जोइंट पर इस बद्धी को रखकर जोइंट करना है इस वाली प्रिंसिस कट बलाउज की जिनका फिगर बहुत जादा होता है उनकी फिटरिंग सामने से बहुत अच्छी आती है नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं नाराएं नाराएं